नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारतीय इतिहास के एक महान शैक्षिक केंद्र नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में। नालंदा विश्वविद्यालय, जो पांचवीं शताब्दी सीई में गुप्त साम्राज्य के समय में स्थापित हुआ था, भारतीय इतिहास के एक प्रमुख शैक्षिक संस्थान था। इसका स्थान बिहार के राजगीर के पास था, जो भारतीय और चीनी व्यापार मार्ग पर स्थित था। नालंदा विश्वविद्यालय ने अपने विशिष्ट शिक्षा प्रणाली और विविध शैक्षणिक पाठ्यक्रमों के लिए विख्यात था, जो बौद्ध अध्ययन, दर्शनशास्त्र, तर्कशास्त्र, व्याकरण, चिकित्सा, गणित और साहित्य में शामिल थे। इसका पुनर्स्थापना वर्ष 2010 में हुआ और आज के समय में यह अंतर्राष्ट्रीय शैक्षणिक संस्थान के रूप में अपने प्रमुख रूप से अपनी प्रसिद्धि और महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। विश्वविद्यालय का निर्माण गुप्त साम्राज्य के राजा कुमारगुप्त और बाद में वर्धन साम्राज्य के सम्राट हर्षवर्धन की प्रायश्चिति में हुआ था। नालंदा एक विशाल संगठन था जिसमें कई महाविहार, पुस्तकालय, शिक्षा हॉल, ध्यान कक्ष और अन्य शैक्षणिक भवन शामिल थे। इसकी प्रशासनिक व्यवस्था में चांसलर, शिक्षक, आचार्य और प्रशासक शामिल थे जो इसकी दिनचर्या का संचालन करते थे। यहाँ शिक्षा के तरीके बहुत प्रभावी थे, जिनमें व्याख्यान, वाद विवाद, सेमिनार और चर्चाएँ शामिल थीं जो विचारशीलता और विद्वत्ता को विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण थे। धर्मगंज पुस्तकालय, नालंदा की पुस्तकालय विश्व भर में सबसे बड़ी मानी जाती थी और वहाँ हजारों हस्तलिखित पुस्तकें थीं जो विभिन्न विषयों पर संग्रहित थीं। इसमें संस्कृत से अन्य भाषाओं में भी पाठों का अनुवाद किया जाता था, जिससे यह ज्ञान का व्यापार एशिया में फैलता था। लेकिन बारहवीं शताब्दी के आरंभ में बख्तियार खिलजी द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय के नाश का घटना एक दुखद घटना थी। इस घटना के पीछे कई कारण हो सकते हैं। बख्तियार खिलजी और उनके सैनिक दिल्ली सल्तनत के साम्राज्य के विस्तार के लिए युद्ध अभियान चला रहे थे। उनका लक्ष्य साम्राज्य की ताकत को बढ़ाना और स्थानीय शक्तियों को कमजोर करना था। नालंदा एक ऐतिहासिक और धार्मिक केंद्र के रूप में उनके लिए एक सांस्कृतिक और धार्मिक संस्कार भी था, जिसे उन्होंने नष्ट कर दिया। इसमें लूटपाट का तत्व भी था, क्योंकि नालंदा में अमीरी और धन का भंडार था। इतिहासकारों ने इस घटना के पीछे विभिन्न कारणों की व्याख्या की है, लेकिन स्पष्ट जानकारी उपलब्ध नहीं है कि यहाँ की विनाशकारी क्रियाएँ धार्मिक असमंजस या धार्मिक विवादों की वजह से हुई थीं। यह नालंदा विश्वविद्यालय के लिए एक महत्वपूर्ण क्षय है।
जैसे कि इतिहासकारों ने बताया है, बख्तियार खिलजी और उनके सैनिकों ने अक्सर युद्ध के दौरान सांस्कृतिक और शैक्षिक संस्थानों को नष्ट करने का रणनीतिक तरीका अपनाया था, ताकि स्थानीय जनसंख्या को डराया और सुधार के विरुद्ध भविष्य में संघर्ष की संभावना को कम किया जा सके। नालंदा विश्वविद्यालय के नाश से यह एक महत्वपूर्ण ज्ञान और सांस्कृतिक धरोहर की खोई हुई याद बन गया, न केवल भारत के लिए बल्कि अधिक व्यापक संदर्भ में भी, क्योंकि नालंदा विश्वविद्यालय एक ऐसा शिक्षा केंद्र था जो एशिया भर से विद्यार्थियों और विद्वानों को आकर्षित करता था। इस दुखद घटना के बावजूद, नालंदा विश्वविद्यालय की प्रसिद्धि और प्रभाव ने अपने विशेष स्थान को बनाए रखा, जो इसके प्रत्येक विद्यार्थी और विद्वान के लिए एक अनमोल संस्मरण बना रहा है। इस बातचीत में हमने देखा कि नालंदा विश्वविद्यालय भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय शैक्षणिक समुदाय में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इसका पुनर्स्थापना एक महत्वपूर्ण कदम है, जो भारतीय संस्कृति और शैक्षणिक विरासत को बचाने और पुनर्निर्माण करने के लिए किया गया है। हमें आपके साथ इस बारे में बात करके बहुत अच्छा लगा। धन्यवाद।